हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Madhulika UP rbl। मैं हूँ Madhulika. तो दोस्तों, ये दिवाली वाले दिन का वीडियो है और जो भी हमारे यहाँ खाने में बनता है वो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, आज मैं आप लोगों से बहुत ही ज़रूरी बात करने वाली हूँ। आप लोगों के इतने सारे कमेंट थे, उन सारे कमेंटों का आज मैं खुल के आंसर देने वाली हूँ। तो प्लीज़ दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। और दोस्तों, आज मैं सब कुछ बताने वाली हूँ, सिर्फ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिए और आप लोग ही कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बता दें आप लोगों की दीपावली कैसे गई और आज है भैया दूज और आज की डेट जो है सोलह तारीख है और आज भैया दूज है हमारे यहाँ, तो आज के दिन ही मनाए गए। आपके यहाँ कब मनाया गया? सॉरी, शायद आज पंद्रह तारीख है, सोलह नहीं पंद्रह तारीख है। और इस टाइम जब मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ, रात के बज रहे हैं साढ़े आठ। मैंने कहा चलो वीडियो एडिट करके आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ खुल के कुछ बात करने वाली हूँ। जैसे कि बहुत लोगों ने कमेंट किया था कि दी आपने लव मैरिज शादी की पूरी स्टोरी नहीं सुनाई। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को लव मैरिज शादी की पूरी स्टोरी सुनाऊंगी, पूरी का पूरी स्टोरी सुनाऊंगी। पूरी स्टोरी ये है दोस्तों कि देखो, जब हम किसी से प्यार करते, हम किसी से शादी करते तो एक विश्वास के तौर पे शादी करते हैं और एक विश्वास के तौर पे आ, मतलब जीवन भर साथ रहना। जब माँ बाप कोई रिश्ता ढूंढते हैं तो वो हमें रिश्ता आप मतलब अच्छा लगता है, अच्छा क्या ख़राब ही लगता है। कहते हैं लव मैरिज शादी का मतलब क्या होता है, प्रेम विवाह। जब प्रेम विवाह हमने किया एक, और कहते ना प्रेम विवाह यानी खुद से जब पसंद करके विवाह किया, तो फिर क्यों इतनी ज़्यादा पाबंदियाँ, क्यों इतना वो, क्यों छोड़ा जा रहा, किस लिए छोड़ दिया गया दूसरी वाइफ के लिए? इससे प्रेम विवाह नहीं, इसे राक्षस विवाह, इसे लव मैरिज नहीं कहते, इसे राक्षस प्रवृत्ति कहते हैं। तो दोस्तों, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या मैं सही बोल रही हूँ कि गलत बोल रही हूँ। दोस्तों, यहाँ पे क्या हुआ कि ज़िंदगी जिसकी भी ख़राब हुई, जब इंसान दो व्यक्ति के बीच में कोई तीसरा आ जाता है तो चाहे लड़की हो या लड़का, उसकी ज़िंदगी ख़राब ही हो जाती है। दोस्तों, यहाँ पे आज चार साल पूरा होके पाँचवा साल लग गया, मगर उस बंदे का कुछ नहीं। और यहाँ तक कि केस, बहुत लोग कह रहे थे केस करो, केस करो, केस केस भी किया गया, मगर केस केस किया गया तो केस से क्या होता है, जिसकी मनी, जिसके पास पैसा है केस उसी के हाथ में, जो गरीब है जिसके पास पैसा नहीं केस उसके पास कहाँ है।
तो गरीबों का केस नहीं होता, केस तो अमीरों का होता। अमीर जिनके पास पैसे हैं तुरंत केस लड़के। माँ बाप ने जब शादी की थी तो पैसे लेके, कर्जा लेके शादी करते हैं और शादी करने के बाद अपने सोचते हैं हमारी बिटिया अच्छे से रहेगी, खुश रहेगी, खुशहाल रहेगी, मगर नहीं, उसका तो उल, उसका तो उल्टा ही असर पड़ रहा है ना। तो मैं सबके माँ बाप से एक यही गुजारिश करूँगी, आप आप लोग कहीं भी अपनी बिटिया की शादी करें तो या तो रिश्तेदार में करें या तो फिर अच्छे से जानकारी कर लें, कौन इंसान अच्छा है कौन ख़राब है, किसके साथ हमारी बिटिया खुश रहेगी किसके साथ नहीं। मैं ये नहीं कहती कि लव मैरिज शादी सक्सेस नहीं होती, होती हैं, मगर अरेंज मैरिज में बेशक ज़बरदस्ती के ही रिश्ते चलते हों, मगर चलते तो इंसान साथ तो रहता, मगर लव मैरिज शादी में कोई रिश्ता नहीं होता। रिश्ता सिर्फ और सिर्फ नाम का होता है, नाम के। कुछ लोग तो ज़िंदगी भर साथ निभाते हैं, मगर कुछ लोग ज़िंदगी भर साथ नहीं निभाते। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग ज़रूर बताइएगा उस बच्चे की क्या दोष है। क्या अगर यही रहते तो बच्चा ना करते, पहले ही शादी के पहले ही आप छोड़ देते ना, क्यों किसी की ज़िंदगी बर्बाद की। जब बच्चा हो गया और तीन साल आप अपने साथ रखे थे पुणे में, तीन साल वो हुए और चार साल ये, यानी सात साल शादी के हो रहे हैं, सात साल और दो साल पहले का रिश्ता था। हाँ, दो साल पहले से जानना सुनना, शादी तक बात आनी, ये सब दो साल पहले से था। तब नहीं आपको लगा? तब भी तो आपको सोचना चाहिए था कि ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, हम ऐसा काम ही ना करें, क्यों शादी करें, ज़िंदगी भर हमारे लिए मतलब साथ रहेंगे, ज़िंदगी भर हमें ढोना पड़ेगा, ज़िंदगी भर ऐसा। मगर नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। ऐसा क्यों होगा? किसी की ज़िंदगी बर्बाद करना, ये सब करना तो फितरत बन गई है, फितरत में है लोगों की। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, किसी की ज़िंदगी क्या इतनी आसान है? क्या इतनी आसान से किसी की ज़िंदगी ख़राब की जा सकती है? नहीं ना, तो फिर क्यों नहीं कोई समझता? हाँ, एक बच्चे का तो मोह होना चाहिए। यहाँ पे बच्चे लोग बाग अडॉप्ट करा रहे हैं, बच्चे ले रहे हैं गोद में कि हमारे बच्चों का भविष्य। एक बच्चे के लिए एक माँ ना झगड़ा करे, एक माँ ना लड़े, उसका हक है ना लड़ने का। तो फिर ऐसा क्यों कहा जा रहा है, क्यों कहा जा रहा है, क्यों ना लड़े? तो दोस्तों ये फर्स्ट पार्ट में आपने कल देखा, ये सेकंड पार्ट है उसी का। देखो बेटा मेरा बना रहा था, उसी के साथ मुझे सहयोग करना पड़ा और ऐसे मैं नहीं बनाई थी। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा जब वो जब भी मेरे सामने आती रोती है, मुझे दर्द होता, मेरे सीने में दर्द होता, मुझे लगता है कि ऐसा मैं क्या करूं कि वो सही हो जाए। मगर कहते हैं ना, सब चाह के अपने बस में कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं है दोस्तों।
सब कुछ चाहने के बाद बस में कुछ नहीं है। सोचो कि इनकी ज़िंदगी सुधर जाए, इनकी ज़िंदगी, मगर कहाँ कोई मानने वाला है, कोई मानने वाला है, कोई नहीं मानने वाला। गलती, अब एक बार तो इंसान ने गलती कर ही ली है, उसकी गलती की सज़ा इतनी बड़ी। कहते हैं ना, इंसान दा, दाल में नमक एक ही बार डालता है तो उसको इतनी बड़ी सज़ा दी जा रही कि जिसका कोई जवाब ही नहीं, जिसका कोई रुत ही नहीं, जिस जो कभी सोचा ही नहीं गया था कि लाइफ में इतने ऐसे ऐसे कदम कोई उठा सकता है। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या करना चाहिए, क्या उसको मतलब उस इंसान को छोड़ दें, उस इंसान के बिना रहें। वो इंसान वो तो रहने के लिए तैयार है, मगर उस बच्चे का क्या होगा? कल को लोग बाग उस बच्चे को हरामी कहेंगे। कोई माँ ये नहीं चाहती कि मेरे बच्चे को हरामी कहे। अगर कोई हरामी कहता है तो उसका वो कष्ट होता है। दोस्तों आप लोग सपोर्ट करें, आप लोग वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि न्याय मिल सके, एक बच्चे को बाप मिल जाए, इससे बड़ी और क्या। बच्चा अगर अपने बाप के साथ है और एक बाप का नाम मिल रहा, बाप पढ़ा रहा लिखा रहा, तब अरे नहीं कुछ तो कम से कम गुजारा मांगा। पहले तो राजी है कि साथ में रखने, तुम साथ में रखना नहीं चाहते हो, गुजारा भी नहीं देने के लिए तैयार हो और दूसरी लड़की को अपने साथ में रखे हो, बोलते हुए मेरे रिलेशनशिप में। कैसा रिलेशनशिप है, लिविंग रिलेशनशिप में उसको रख रहे हो। एक बार सोचना चाहिए ना, क्या ठीक है आपको रखना है रख लेते, जब शादी हो गई आपकी उसके बावजूद भी आप किसी को रखे, उसको बोलते हो कि ये लिविंग लिविंग रिलेशनशिप में है, तो लिविंग रिलेशनशिप में आपको रखना है उसको, तो बताओ आप आपको मतलब शादी नहीं करनी चाहिए। एक औरत कभी ये नहीं बर्दाश्त होगी कि उसके हस्बैंड के साथ कोई लिविंग रिलेशनशिप में रहे, क्योंकि अभी तलाक नहीं हुआ ना, तो जब तलाक नहीं हुआ तब तक तो एक बीबी का ही हक है। तो दोस्तों आप लोगों के कमेंट आते हैं, दी आप किसकी कहानी सुनाती हो, किसके बारे में उसे, तो दोस्तों मैं उसको बहुत जल्द लेके आऊँगी। और ये किसकी कहानी है, हाँ मैं सब कुछ बताऊंगी। मेरी दोस्त है कि मेरी फ्रेंड है कि मेरी बहन है कि मैं खुद हूँ, अभी ये सारी बातें मैं पेंडिंग में रखी हूँ। अभी मैं आपको सच नहीं बता रही हूँ कि मैं किसके बारे में बता रही हूँ, मगर जो भी है वो बहुत परेशान है। बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें ताकि उनको न्याय मिल सके। देखो किसी को न्याय मिल जाएगा, किसी का घर बस जाएगा, तो इससे ज़्यादा और क्या सही है। और यही कहा जाता है लव मैरिज कभी नहीं, क्योंकि लव मैरिज में इतने इतना कष्ट होते, तुम मारते थे पीटते थे सब कुछ करते थे, मगर फिर भी उसने बर्दाश्त किया। बर्दाश्त करने की एक हद होती है। औरत को इतना ना समझो कि औरत सिर्फ पैर की जूती होती है। जिस दिन पैर की जूती सिर पे पड़ने लगेगी ना तो तुम्हारा सिर चकरा जाएगा। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ज़िंदगी किसी की कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई। बेचारी इतना ज़्यादा परेशान, इतना ज़्यादा परेशान कि कुछ समझने सोचने की शक्ति ही नहीं। तो दोस्तों आप आप लोगों के सम क्वेश्चनों का आंसर मिल गया और ये रियल लव स्टोरी है। रियल लव स्टोरी जब कोई बताता है तो किसी की आत्मा फटती है, क्योंकि वो अपने हर एक वजूद का आप लोगों को तक पहुंचाती है, आप लोगों तक बताती। आप लोग ऐसा मजाक मत उड़ाइए, ऐसे मजाक मत बनाइएगा। बहुत जल्द वो इंसान को सामने लेके आऊँगी कि वो इंसान है कौन, ठीक है। और ये जिसकी भी स्टोरी हो बहुत दुखी है। उसका बच्चा, उसका चार साल का बेटा है, चार साल के बेटे को इंसाफ चाहिए। दोस्तों अगर आप लोग चाहें तो उसे इंसाफ दिलवा सकते हैं। ये बात प्रशासन तक होनी चाहिए। पता यहाँ तक कि मुकदमा नहीं लिखा जा रहा था, इधर उधर भटक भटक के भटक भटक के तब जाके उसका कैसे भी करके लिखा गया। हम्म। और मिला क्या, सिर्फ दुख ही दुख। कभी कभी तो इतना रोती, इतना वो है, कभी कभी कहती है कि लगता है कि मैं क्या कर लूँ, मगर एक बच्चे के लिए जीती। एक एक औरत मर सकती मगर एक माँ नहीं, क्योंकि माँ अपने लिए नहीं अपने बच्चे के लिए जीती है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं करती हूँ बंद, और कल मिलती हूँ अच्छे से वीडियो में। तब तक आप अपना अपने सब अपने और अपनों का ख्याल रखिए। और दोस्तों किसी की मजबूरी का इतना फ़ायदा मत उठाओ, कोई अपने दिल की सच्चाई तुम्हें बताता है।